Dear friends, this is Nishant Rastogi and you are watching CNRI. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कह रहा है कि an aqueous solution is one molal in K I. एक आपको एक्वस solution दिया गया है और वो कैसा है, वन मोलल है, ठीक है। अब जरा बात एक मिनट समझना, यहाँ पर इन्होंने दो पॉइंट दे दिए कि आपको एक एक्वस solution दिया है, यानी पानी में के आई मिला दिया है और इसकी कंसंट्रेशन वन मोलल है। कह रहा है which change will cause the vapour of the solution to increase. आपसे कह रहा है कि भाई वेपर जो है वो solution की कौन सा चेंज जो है वो बढ़ाएगा। बात समझिए कि कौन से चेंज में आप कौन सा चेंज करोगे कि वेपर जो होगी वो बढ़ जाए। आप, आप N A two S O four को ऐड करोगे कि आप वन मोलल के आई को ऐड करोगे कि आप वाटर ऐड करोगे कि आप एन ए सी एल को ऐड करोगे। बात समझ में आई ना। तो एक बात अगर आप देखो तो आपको एक याद आ रहा होगा, रूल्स याद आ, रूल याद आ रहा होगा, राउल्ट्स लॉ, ठीक है ना। तो राउल्ट्स लॉ जो है वो आपसे क्या कहता है, और राउल्ट्स लॉ आपसे ये कहता है कि अगर आपको solution का प्रेशर कैलकुलेट करना है तो ये इक्वल टू होता है मोल फ्रैक्शन ऑफ सल्यूट और प्लस होता है, सॉरी, इनटू होता है vapour pressure of pure solute plus होता है मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट और into vapour pressure of pure solvent, ठीक है ना, सही। अब एक बात जरा सोचो कि के आई का नेचर कैसा है, के आई क्या वोलेटाइल है कि नॉन वोलेटाइल। तो आपको याद आ रहा है कि के आई जो है वो कैसा है, नॉन वोलेटाइल सल्यूट है। तो जब नॉन वोलेटाइल सल्यूट है तो इसका मतलब है कि इसमें वोलेटिलिटी होगी नहीं होगी, नॉन वोलेटाइल है तो क्या इसमें वेपर बनेंगी, नहीं बनेंगी। तो जब वेपर नहीं बनेंगी तो क्या इसका वेपर प्रेशर होगा, नहीं होगा। तो जब इसका वेपर प्रेशर ही नहीं होगा तो इसका मतलब इसकी वैल्यू क्या हो गई, ज़ीरो। और जब इसकी वैल्यू ज़ीरो हो गई तो ये इससे मल्टीप्लाई यानी ये फैक्टर हो गया ज़ीरो। तो मतलब मेरे को समझ में आ गया कि पी solution यानी कि वेपर प्रेशर ऑफ solution जो है ये इक्वल टू हो जाएगा एक्स सॉल्वेंट यानी mole fraction of solvent into P naught of solvent, ठीक है ना। या मैं आपसे कह दूं कि जो वेपर प्रेशर ऑफ solution है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट के, ठीक है। तो जितना मोल फ्रैक्शन आप बढ़ाएंगे सॉल्वेंट के उतना ज़्यादा जो होगा वो वेपर प्रेशर बढ़ेगा, और वेपर प्रेशर तब बढ़ेगा जब वेपर बढ़ेंगी। तो इसने वेपर प्रेशर ना पूछ के ये कह दिया कि भाई वेपर बढ़ाना है। तो अब आप एक बात देखो, N A two S O four का नेचर कैसा है, ये नॉन वोलेटाइल सल्यूट है। तो नॉन वोलेटाइल सल्यूट है तो इसका तो वेपर ही नहीं होगा तो प्रेशर कहाँ से बनाएगा, तो ये, तो ये घटा देगा और घटा देगा। के आई क्या है, के आई भी वेपर प्रेशर को क्या करेगा, घटा देगा। एन ए सी एल ये भी नॉन वोलेटाइल सल्यूट है, वेपर प्रेशर घटा देगा। लेकिन अगर आप पानी मिलाओगे तो पानी मिलाने पर क्या होगा, सॉल्वेंट के मोल फ्रैक्शन बढ़ेंगे, बात समझे ना। और दूसरी एक चीज़ है कि प-, वाटर मिलाने से क्या हो जाएगा कि जो नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट की क्वांटिटी थी वो भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी पर एम एल, पर यूनिट वॉल्यूम जो होगी उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, और इसी की वजह से वेपर्स जो होंगी वो क्या होंगी, बढ़ेंगी। तो इसलिए आंसर यहाँ पर जो करेक्ट होगा वो थर्ड हो जाएगा, एडिशन ऑफ वाटर, ठीक है ना। अब इसको सॉल्व करते हैं। कह रहा है what is the H plus ion concentration in mole per litre. आपको क्या करना है, एच प्लस आयन कंसंट्रेशन पता नहीं है मोल पर लीटर में, मोलैरिटी में, of a solution that is point two molar in, uh, sodium acetate and point one molar in acetic acid. मतलब कि एक आपको solution दिया गया है, आपको क्या किया गया, एक solution दिया गया है और उस solution में आपको एसिटिक एसिड दे दिया गया है, कितना, पॉइंट वन मोलर, और इसी में मिला दिया गया है क्या, सोडियम एसीटेट, ठीक है ना, और ये कितना है, पॉइंट टू मोलर दे दिया गया। साथ में आपको क्या किया गया, वीक एसिड यानी कि इसकी वैल्यू भी दे दी गई, के की वैल्यू दी गई one point eight into ten to power minus five, और पूछ रहा है कि इस solution में एच प्लस आयन कंसंट्रेशन जो होगी वो कितनी आएगी। तो ये ये क्वेश्चन आपसे कह रहा है। अच्छा, अब जरा एक बात सोचो कि आपको एसिटिक एसिड और सोडियम एसीटेट दिया है, तो एसिटिक एसिड कैसा एसिड है, वीक एसिड है, और उसका सॉल्ट दे दिया गया, तो यानी वीक एसिड और उसका सॉल्ट यानी क्या बन गया, एसिडिक बफर। मतलब solution जो होगा ये कैसा हो जाएगा, एसिडिक बफर बना देगा। तो अब इसने क्या किया, एसिडिक बफर बना दिया, ठीक है भाई। अब एसिडिक बफर में अगर हम सोचें तो एसिटिक एसिड जो है वीक एसिड है, तो जब ये वीक एसिड है तो ये ब्रेक होगा रिवर्सिबल साइन में sodium acetate, sorry acetate ion और एच प्लस आयन में। और जब आप इसमें क्या करोगे, सोडियम एसीटेट मिलाओगे तो ये आपने मिला दिया क्या, सॉल्ट मिला दिया, और सॉल्ट जो होगा वो कंप्लीटली डिसोसिएट होगा, तो ये एसीटेट आयन और प्लस क्या हो जाएगा, एन ए प्लस आयन। अब आपको समझ में आ रहा है कि यहाँ पर क्या होगा, कॉमन आयन इफेक्ट लग जाएगा। यहाँ पर क्या लग जाएगा, कॉमन आयन इफेक्ट लग जाएगा। तो कॉमन आयन इफेक्ट लगने की वजह से ये एसीटेट आयन जो है कॉमन हो गए, तो रिएक्शन बैक साइड यानी शुरू हो जाएगी, यानी एसिटिक एसिड की क्वांटिटी जो होगी वो बढ़ती जाएगी, एसिटिक एसिड की कंसंट्रेशन बढ़ती जाएगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस एसिटिक एसिड से जो हमको एसीटेट मिलेंगे वो बहुत ही कम मिलेंगे, ठीक है ना, एट परसेंट से भी कम मिलेंगे। तो एसिटिक एसिड से हमें एसीटेट जो होंगे वो क्या होंगे, बहुत कम मिलेंगे। मतलब कि एसीटेट आयन की कंसंट्रेशन मैक्सिमम जो होगी, यानी कि मैक्सिमम कंसंट्रेशन जो होगी वो हमें किससे मिलेगी, इससे सॉल्ट से मिलेगी। एसीटेट आयन की मैक्सिमम कंसंट्रेशन हमें किससे मिलेगी, सॉल्ट से मिलेगी, ठीक है ना। अच्छा, अब इसका डिसोसिएशन कांस्टेंट क्या होता है, के होता है। अगर आप के कैलकुलेट करो तो के क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट बाय रिएक्टेंट, यानी कि C H three C O minus और इंटू हो जाएगा एच आयन कंसंट्रेशन और बाई हो जाएगा C H three C O O H हो जाएगा।
बट आपको तो चाहिए H plus ion concentration. क्या आपको एसीटेट आयन की कंसंट्रेशन पता है? तो देखो एसीटेट आयन की कंसंट्रेशन किसके बराबर होगी, सॉल्ट के बराबर। तो सॉल्ट की कंसंट्रेशन कितनी है, पॉइंट टू मोलर। क्या आपको एसिटिक एसिड की कंसंट्रेशन पता है? हाँ पता है, क्योंकि कॉमन आयन इफेक्ट लगने की वजह से मैक्सिमम एसिटिक एसिड बन गया, तो इसकी कंसंट्रेशन जो होगी वो पॉइंट वन मोलर ही रहेगी। तो भाई ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। के की वैल्यू जो आएगी, या इसको इधर साइड ले लेते हैं, तो ये H plus ion equal to तुम्हारा हो जाएगा क्या के, और ये हो जाएगा क्या एसिटिक एसिड, और बाई हो जाएगा क्या एसीटेट हो जाएगा, ठीक है ना। अब के की वैल्यू जो है वो कितनी आएगी, one point eight into ten to power minus five into acetic acid की कंसंट्रेशन पॉइंट वन मोलर, और बाई कितना हो गया एसीटेट का कितना है पॉइंट टू मोलर, ठीक है ना। आप इसको कैलकुलेट करना, आप इसको कैंसिल आउट करोगे तो आपको समझ में आ रहा है कि कैंसिल आउट करने पर ये वैल्यू जो होगी ये पॉइंट नाइन आ जाएगी, यानी आंसर आपका जो आएगा वो nine into ten to power minus six आ जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर मोलर कंसंट्रेशन जो आएगी इसकी वो कितनी आ जाएगी, nine into ten to power minus six, यानी आंसर थर्ड जो होगा वो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन कर रहा है for the reduction of silver ion with copper metal, मतलब कि आपको क्या करना है, सिल्वर आयन का रिडक्शन करना है, किससे, कॉपर मेटल से करना है। कह रहा है the standard cell potential was found to be plus point four six volt. आपको जो स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है यानी ई नॉट की वैल्यू आपको दी गई है point four six volt at twenty five degree centigrade. The value of standard Gibbs energy change delta G naught will be, तो आपको डेल्टा जी नॉट की वैल्यू को कैलकुलेट करना है और फैराडिक वैल्यू आपको देगी नाइन्टी सिक्स फाइव हंड्रेड कूलॉम। तो देखो आपको समझ में आ रहा है कि भाई ई नॉट की वैल्यू यहाँ पर देगी, डेल्टा जी नॉट की वैल्यू पूछी गई तो फॉर्मूला आता है delta G naught equal to minus N E naught F आता है, ठीक है ना। यहाँ पर ये वैल्यू आती है minus N E naught F. अब ई नॉट की वैल्यू जो है वो तो आपको दे दी गई, ये वाली वैल्यू तो आपको दे देगी पॉइंट फोर सिक्स वोल्ट और ये वैल्यू दे देगी नाइन्टी सिक्स फाइव हंड्रेड, ठीक है ना। ये वैल्यू आपको दे दी गई नाइन्टी सिक्स फाइव हंड्रेड कूलॉम। अब एन की वैल्यू को आपको चेक करना है और एन क्या होता है, जितने इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट करते हैं रिडॉक्स रिएक्शन में वो होता है क्या एन, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर सिल्वर आयन जो होगा उसको आप क्या कर रहे हो, कॉपर से रिड्यूस कर रहे हो। तो जब आप कॉपर से रिड्यूस कर रहे हो तो ये क्या बनेगा, सिल्वर बन जाएगा और ये बन जाएगा सी यू प्लस टू। अब ये अगर प्लस टू बन जाएगा इसका मतलब ये हो जाएगा कि दो आयन आपने सिल्वर आयन यहाँ पर लिए, इसका मतलब है इन्वॉल्वमेंट कितने इलेक्ट्रॉन्स का हो जाएगा। तो यहाँ पर आप ये देख रहे हो कि रिडक्शन की अगर आप बात करो तो दो इलेक्ट्रॉन का इन्वॉल्वमेंट है और ऑक्सीडेशन की अगर आप बात कर रहे हो तो भी दो इलेक्ट्रॉन का इन्वॉल्वमेंट है, यानी एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। तो रिडॉक्स रिएक्शन में आप ये देखते हो कि रिडक्शन या ऑक्सीडेशन में जितने टोटल इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व होते हैं वही आप एन यहाँ पर रखते हो। एन की वैल्यू टू रख दी, तो चलो वैल्यू को पुट कर देते हैं, तो delta G naught equal to minus two और ये वैल्यू हो जाएगी point four six volt into हो जाएगा नाइन्टी सिक्स फाइव हंड्रेड कूलाम और ये वैल्यू जो है वो अप्रॉक्सीमेट जो आती है वो एट्टी नाइन थाउजेंड जूल आती है।
तो 89,000 जूल को आप लिख सकते हो क्या, 89 किलो जूल। अब यहाँ पर साइन की बात आती है, तो देखो ये वाली वैल्यू जो दी गई है वो किसमें दी गई है, प्लस में दी गई है, ठीक है ना। ये वाली वैल्यू किसमें दी गई, प्लस में दी गई है। यहाँ पर पहले से माइनस लगा, मतलब क्या है, आंसर आएगा माइनस में आएगा। तो यहाँ पर साइन जो आएगा वो क्या आएगा, माइनस में, और आंसर जो होगा वो 89 किलो जूल सही हो जाएगा। आंसर इसमें क्या हो जाएगा, डी आंसर इसमें हो जाएगा। आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कह रहा है इन कॉपर सॉलिड, आपको एक सेल का रिप्रेजेंटेशन दिया हुआ है, कॉपर सॉलिड है, C U plus two aqueous है, सॉल्ट ब्रिज लगा दिया है, ए जी प्लस एक्वस है और ए जी सॉलिड है। आपसे कह रहा है which of the following statement is correct, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो होगा वो करेक्ट होगा। पहला कह रहा है कि सेल रिएक्शन इस तरह से लिखी जाएगी। दूसरा मैंने शॉर्ट मार दिया है कि सिल्वर जो है वो एनोड की तरह काम करेगा और कॉपर कैथोड की तरह। तीसरे में दिया हुआ है कि सिल्वर कैथोड की तरह और कॉपर एनोड की तरह। और चौथा दिया हुआ है कि E cell equal to E left minus E right होगा। तो चलिए अब यहाँ पर देखते हैं कि भाई कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो देखिए पहला ये सेल रिप्रेजेंटेशन आपको दिया हुआ है, तो जब सेल रिप्रेजेंटेशन दिया है तो आपको समझ में आता है कि ये जो साइड होती है वो किसकी होती है, एनोड की। लेफ्ट हैंड साइड जो होता है वो कौन होता है, एनोड होता है, और राइट हैंड साइड जो होता है वो कौन होता है, कैथोड होता है। बात समझ में आई ना। तो ये जो है वो क्या है, एनोड है, और ये क्या है, कैथोड है। तो अगर आप ई सेल को लिखोगे, अगर आप ई सेल लिखोगे इस सेल का, तो ये इक्वल टू हो जाएगा E cathode minus E anode. इसका मतलब हो जाएगा कि E right minus E left, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि ये कैसा हो गया, ये थोड़ा सा रॉन्ग हो गया। अच्छा, आप यहाँ पर एक बात और भी समझेंगे कि मैंने ये क्यों बोला कि भाई ये जो होते हैं वो एस आर पी ही लिए जाते हैं। तो मोस्ट ऑफ द केसेस में क्या है, S R P standard reduction potential लिए जाते हैं या रिडक्शन पोटेंशियल लिए जाते हैं, ठीक है ना। हालांकि यहाँ पर रिडक्शन पोटेंशियल लिया जाएगा, स्टैंडर्ड नहीं लिया जाएगा क्योंकि नॉट नहीं लगा हुआ है। अगर हम नॉट लगा देते तो स्टैंडर्ड हो जाता। तो E right minus E left most of the cases में होता है, तो इसका मतलब हो जाएगा कि ये वाला ऑप्शन जो होगा वो रॉन्ग हो गया। उसके बाद में वो कह रहा है कि भाई cell reaction is, cell reaction क्या होगी। तो देखिए सेल रिएक्शन में हो क्या रहा है कि आपको समझ में आ रहा है कि कॉपर चेंज हो रहा है किसमें, सी यू प्लस टू में। देखिए ये जो होता है वो क्या होता है, रिएक्टेंट होता है, और ये प्रोडक्ट होता है, और ये रिएक्टेंट होता है, ये प्रोडक्ट होता है। तो ये रिएक्टेंट ये प्रोडक्ट में बदला तो ये प्लस टू इलेक्ट्रॉन हो गया, ठीक है ना। उसके बाद में यहाँ पर दूसरे में क्या है कि ए जी प्लस, यानी कि ने क्या किए, ये जो दो इलेक्ट्रॉन निकले हैं रिलीज हुए हैं, ये एक्सेप्ट किए और एक्सेप्ट करके ए जी में बदल गया। तो जो आपकी फाइनल सेल रिएक्शन आएगी वो आएगी C U plus two A G plus हो जाएगा, और ये गिब्स हो जाएगा सी यू प्लस टू और प्लस टू ए जी। अब मेटल जो होता है वो तो सॉलिड स्टेट में होता है, तो मेटल हो गया सॉलिड स्टेट में, और ये जो है वो आयन जो होता है वो एक्वस मीडियम में आते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से, तो यहाँ पर ये वाली रिएक्शन आएगी C U plus two A G, बल्कि रिएक्शन आपको दी गई है C U plus two plus two A G, तो मतलब ये कैसा हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा।
उसके बाद में कह रहा है कि सिल्वर एनोड है, कॉपर कैथोड है, तो आप समझ लीजिए कि कॉपर क्या है, एनोड है, और सिल्वर क्या है, कैथोड है। तो मतलब आंसर आपका सी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा, जिसमें कि सिल्वर जो है वो कैथोड और कॉपर जो है वो क्या हो जाएगा, एनोड हो। आइए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कह रहा है what type of reaction takes place when tertiary butyl bromide react with aqueous N A O H. और आपको ऑप्शन दिया एस एन टू रिएक्शन, फिर दिया एडिशन रिएक्शन, फिर दिया एलिमिनेशन रिएक्शन और फिर एस एन वन रिएक्शन। अब इनमें से कौन सी रिएक्शन होगी कि जब टर्सरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड जो होगा वो एक्वस एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन करेगा, सोचो भाई। तो देखो आपको एक बात ये मालूम है कि अगर आप एल्काइल हैलाइड की, अगर आप एल्काइल हैलाइड की एक्वस बेस के साथ रिएक्शन कराते हो तो रिएक्शन कराने पर अल्कोहल बनता है। अब ये एक्स पे चार्ज क्या आता है, माइनस चार्ज, ओ एच पे क्या चार्ज आता है, माइनस चार्ज। इसका मतलब ये न्यूक्लियोफाइल है और ये भी क्या है, न्यूक्लियोफाइल है, यानी कि ये न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होती है। तो ये जो है वो कैसी है, न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन है, ठीक है ना। तो जब न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन है तो इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पर एडिशन और एलिमिनेशन जो होगा वो हट जाएगा। अब देखो टर्सरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड भी दिया हुआ है, तो टर्सरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड जो है उसको अगर आप देखो तो आपको एक बात समझ में आती है, ये रिएक्शन आपने बहुत बार पढ़ी भी है कि यहाँ पर क्या होगा कि ये बी आर जो होगा वो रिलीज हो के क्या करता है, ये बनाता है कार्बोनियम आयन, और ये कौन सा कार्बोनियम आयन, टर्सरी ब्यूटाइल है। तो ये थ्री डिग्री जो है वो कार्बोनियम आयन का फॉर्मेशन करता है और बाद में ओ एच माइनस इस पर अटैक कर देता है, और अटैक करने के बाद में ये क्या करता है, ये इस कंपाउंड का फॉर्मेशन कर देता है। और यहाँ पर जो है वो क्या है, यहाँ पर अगर कायरल कार्बन है तो यहाँ पर इन्वर्जन की भी पॉसिबिलिटी बन जाती है, क्योंकि ओ एच के पास में दो पॉसिबिलिटी होती हैं कि वो बैक साइड भी अटैक कर सकता है और वो फ्रंट साइड भी अटैक कर सकता है। खैर कुल मिला के अगर हम ये देखें तो ये वाली स्टेप जो होती है वो कौन सी है, स्लो स्टेप होती है, और इसकी वजह से ये क्या है, एस एन वन रिएक्शन है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर रेट ऑफ रिएक्शन जो होता है वो सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन पर ही डिपेंड करता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर सबस्ट्रेट पे डिपेंड करता है, इसकी वजह से nucleophilic substitution, अ, फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स को फॉलो करता है। तो यानी कि ये रिएक्शन कैसी है, एस एन वन रिएक्शन है, यानी डी आंसर जो होगा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन कह रहा है in the reaction C O gas दिया हुआ plus two H two gas दिया हुआ और मेथेनॉल गैस का फॉर्मेशन किया गया। कह रहा how many molecules of H two would be needed to consume two moles of C O. आपसे कह रहा है कि भाई अगर दो मोल सी ओ के साथ रिएक्शन कराई जाए तो कितने एच टू मॉलिक्यूल्स लगेंगे। ए दिया हुआ टू मॉलिक्यूल्स, बी दिया है one point two ten to power twenty four molecules, C दिया है two point four into ten to power twenty four molecules, और डी दिया हुआ फोर मॉलिक्यूल्स। और मैं आपको एक बात बता दूं कि इस क्वेश्चन में आप गलती से आंसर टिक कर देंगे फोर मॉलिक्यूल्स, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि आपको लगेगा कि भाई एक, एक जो है वो सीओ के साथ में दो मॉलिक्यूल लग रहे हैं, तो दो सीओ के साथ में फोर मॉलिक्यूल्स लगेंगे, बट ये आंसर कैसा है, गलत हो जाएगा, क्योंकि आप यहाँ पर मोल देखिए, यहाँ पर क्या कर रहा है, मोल को मॉलिक्यूल से रिलेट करा रहा है, और जब मोल को मॉलिक्यूल से रिलेट करा रहा है तो फिर यहाँ पर एवोगैड्रो नंबर का यूज़ आ जाता है। तो चलिए हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, देखते कैसे होगा। देखिए यहाँ पर इस रिएक्शन को अगर हम देखें तो सीओ का आपने क्या किया, वन मोल लिया, तो हाइड्रोजन के कितने मोल लग रहे हैं, तो टू मोल हाइड्रोजन लग रहे हैं। अब टू मोल हाइड्रोजन लग रहे हैं तो मॉलिक्यूल की अगर मैं बात करूं तो ये टू एन ए मॉलिक्यूल्स लग रहे हैं। यहाँ पर मॉलिक्यूल्स जो लग रहे हैं वो टू एन ए लग रहे हैं। आपको याद आ रहा है कि वन मोल जो होता है, यानी कि जो वन मोल होता है वो एन ए मॉलिक्यूल के इक्वल होता है। वन मोल मॉलिक्यूल्स की अगर मैं बात करूं तो ये इक्वल टू हो जाएगा एन ए मॉलिक्यूल्स, ठीक है ना। अच्छा, अब ये कह रहा है कि अगर टू मोल इसके ले लिए जाएं तो टू मोल ले लिए जाएं तो भैया ये हो जाएगा फोर एन ए मॉलिक्यूल्स हो जाएगा। हाइड्रोजन कितने मॉलिक्यूल लगेंगे, फोर एन ए, तो फोर इंटू एन ए की value six point zero two two into ten to power twenty three molecules हो जाएगा। तो ये हो जाएगा एट, ये हो जाएगा एट, ये ज़ीरो, ये हो जाएगा twenty four into ten to power twenty three molecules हो जाएगा। या फिर हम इसको लिख दें two point four into ten to power twenty four molecules, ठीक है ना। तो इसकी वैल्यू अप्रॉक्सीमेट two point four into ten to power twenty four molecules हो जाएगी और मेरे पास आंसर सी जो होगा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको मोल को मॉलिक्यूल से रिलेट करना है, जल्दीबाजी में आप डी आंसर जो है वो करेक्ट कर सकते हैं। आइए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि among the following which one is the most important ore of silver. आपको जो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए और आपसे कह रहा है कि भाई मोस्ट important ओर सिल्वर का कौन सा है। तो पहला जो दिया है वो हॉर्न सिल्वर दिया है, दूसरा दिया है प्रोस्टाइट दिया है, तीसरा जो है वो रूबी सिल्वर दिया है और चौथा अर्जेंटाइट दिया हुआ है। अब यहीं पे क्वेश्चन आता है, मैं आपसे कहूँ कि भाई यहाँ पर आपने कौन-कौन से और सिल्वर के दे पढ़े हुए हैं, तो आप कहेंगे सर हमको तो दो ही याद आ रहे हैं, एक तो हॉर्न सिल्वर याद आ रहा है और एक अर्जेंटाइट याद आ रहा है। फिर मैं कहूँगा कि सिल्वर की मेटलर्जी में आपने सिल्वर को किससे जो है वो निकाला है, किससे एक्सट्रैक्ट किया है, तो आप ये बोलोगे सर अर्जेंटाइट से किया हुआ है। तो भैया अगर आपने अर्जेंटाइट से किया है तो अर्जेंटाइट ही इसका मेन ओर है, क्योंकि आप मेन ओर से ही क्या करते हो, सिल्वर का एक्सट्रैक्शन या मेटल का एक्सट्रैक्शन करते हो, ठीक है ना। तो आपको कुछ याद आ रहा है कि अर्जेंटाइट जो है उसका फॉर्मूला क्या होता है, ए जी टू एस, और आप इसको क्या करते हो, साइनाइड मेथड से अलग करते हो, सिल्वर साइनाइड को, सिल्वर को आप अलग करते हो किससे, साइनाइड मेथड से, ठीक है ना। तो अर्जेंटाइट जो होगा इसका फॉर्मूला जो है वो क्या हो जाएगा, ए जी टू एस, ठीक है ना। इसके बाद में रूबी सिल्वर की बात अगर करेंगे तो रूबी सिल्वर की बात अगर करते हैं तो ये भी जो होता है वो ए जी टू एस होता है, बट इसमें साथ में S B two S three B होता है।
ठीक है ना। ये ए जी टू एस होता है और इसके साथ में क्या होता है, S B to S three भी होता है। इसके बाद अगर हम बात करें प्रोस्टाइट की तो ये जो होता है वो A ji three A S S three होता है, ठीक है ना। ये भी जो है वो A ji three A S S three होता है। और अगर हम हॉर्न सिल्वर की बात करें तो ये ए जी सी एल होता है। तो इस तरह से अगर हम देखें तो इन चारों में ऑप्शन डी जो होगा वो करेक्ट होगा, ठीक है ना। आप अर्जेंटाइट से जो है वो सिल्वर को एक्सट्रैक्ट करते हैं, इसीलिए ये मेन ओर इसका होता है। मेन ओर से ही हम जो है वो, अ, मेटल को एक्सट्रैक्ट करते हैं, ठीक है ना। आंसर डी करेक्ट। आइए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि an element is in M three plus form, its electronic configuration is A R argon three D one, the ion is. आपसे कह रहा है कि एक एलिमेंट जो है वो एम प्लस थ्री फॉर्म में, अ, एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है ना, और उसका electronic configuration argon three D one दिया हुआ है, तो आपको आयन को आइडेंटिफाई करना है। अब आपको ऑप्शन में दिया हुआ स्कैंडियम थ्री प्लस दिया, टाइटेनियम थ्री प्लस दिया, टाइटेनियम फोर प्लस दिया है और कैल्शियम टू प्लस दिया। अब भाई देखो, इसने कंडीशन ही पहले दे दी कि एम थ्री प्लस वाले देखने हैं, तो इसका मतलब कि मेरे को ये दो ऑप्शन तो जो होंगे वो कैसे इनकरेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि थ्री प्लस वाला नहीं है, फोर प्लस और टू प्लस वाला है। अब मेरे पास ऑप्शन ये है कि स्कैंडियम थ्री प्लस होगा या फिर टाइटेनियम क्या होगा, थ्री प्लस होगा। तो चलिए देख लेते हैं कि कौन सा है। अब देखो एम थ्री प्लस जो है इसका अगर कॉन्फ़िगरेशन हम देखें तो ये बना रहा है आर्गन और थ्री डी वन बना रहा है, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि एम जो होगा वो क्या, उसमें तीन इलेक्ट्रॉन्स बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो आपको याद आ रहा है कि थ्री डी के बाद क्या आता है, फोर एस आता है। तो अब क्या हो जाएगा, तीन इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएंगे, तो इसका मतलब यह है कि ये हो जाएगा थ्री डी टू और ये फोर एस टू हो जाएगा। ये बात आपको समझ में आ रही है। आप उल्टा सोचिए जरा कि एम जो होगा वो three D two four S two है और आप उसमें इलेक्ट्रॉन को रिलीज़ करेंगे तो रिलीज़ करने पर दो इलेक्ट्रॉन सबसे पहले, अ, एस ऑर्बिटल के ही रिलीज़ होते हैं और उसके बाद जो डी के इलेक्ट्रॉन होते हैं वो रिलीज़ होते हैं। तो आप जब इसको ऐड करना शुरू करेंगे तो ऐड करने के लिए क्या हो जाएगा कि ऐड करने में भी पहले एस में इलेक्ट्रॉन जाएंगे और उसके बाद फिर डी में इलेक्ट्रॉन जाने शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि फोर एस टू और थ्री डी टू हो जाएगा एम का। अब जरा सोचो आर्गन का कितना होता है, एटीन होता है, प्लस ये कितने दो इलेक्ट्रॉन और प्लस ये कितने दो इलेक्ट्रॉन, तो टोटल कितना हो जाएगा ट्वेंटी, टोटल कितना हो जाएगा ट्वेंटी टू हो जाएगा। और ट्वेंटी टू जो होता है वो किसका होता है, टाइटेनियम का। इसका मतलब ये हो जाएगा कि जो एम थ्री प्लस है वो एक्चुअल में टाइटेनियम थ्री प्लस है, ठीक है ना। तो इस तरह से आप बी आंसर को करेक्ट करके सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है the compound which gives off oxygen on moderate heating. कौन सा कंपाउंड जो है वो मॉडरेट हीट करने पर ही ऑक्सीजन को रिलीज कर देगा। पहला एल्यूमिनियम ऑक्साइड, दूसरा मर्क्यूरिक ऑक्साइड, तीसरा क्यूप्रिक ऑक्साइड और चौथा जिंक ऑक्साइड। अब देखो भैया यहाँ पर आपको क्या किया, मेटल के ऑक्साइड दिए गए हैं। अगर आप मेटल के ऑक्साइड की स्टेबिलिटी को देखना चाहो और बढ़िया से देखो तो आप इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज यानी आप ई सी एस को सोचो और ई सी एस से तुरंत आंसर आपका आ जाएगा।
तो देखो अगर हम ई सी एस के हिसाब से, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के हिसाब से इन मेटल को अरेंज करें, अगर हम इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ के हिसाब से इन मेटल को अरेंज करें तो आपको समझ में आ रहा है कि एल्यूमिनियम ऊपर होगा, उसके बाद में जिंक आएगा, उसके बाद कॉपर आएगा और फिर इसके बाद मरकरी आएगा। मतलब आपको समझ में आ रहा है कि ये एक ऐसा है लेस रिएक्टिव मेटल है, और लेस रिएक्टिव मेटल है तो ये इसका कंपाउंड जो भी बनेगा उसको आप हल्का हीट करोगे तो वो तुरंत ब्रेक हो जाएगा। बस यहीं पर आपको बात समझ में आ गई कि मर्क्यूरिक ऑक्साइड जो होगा उसको आप हीट करते हो और हीट करने पर ये जो होगा वो मरकरी में और प्लस ओ टू में ब्रेक हो जाता है। मरकरी की वेपर्स ये बनाता है, ठीक है ना, कब बनाता है, 500 डिग्री सेंटीग्रेड पे। बाकी के अगर आप इनकी बात करो तो कोई भी ये 500 डिग्री सेंटीग्रेड पर जो होते हैं वो ब्रेक नहीं होते हैं, ठीक है ना। एल्यूमिनियम का ऑक्साइड अगर आप देखोगे तो लगभग 1100 डिग्री सेंटीग्रेड पर ब्रेक होता है। इसी तरह से जिंक की अगर हम बात करते हैं तो जिंक जो होता है वो लगभग 800 डिग्री सेंटीग्रेड पर ब्रेक होता है। कॉपर की अगर आप बात करते हो तो कॉपर जो होता है, सॉरी जिंक जो है वो लगभग 900 डिग्री सेंटीग्रेड पर ब्रेक होता है और कॉपर जो होता है वो लगभग 800 डिग्री सेंटीग्रेड पर ब्रेक होता है, ठीक है ना। तो कॉपर का ऑक्साइड, तो इसका मतलब समझ में आ रहा है कि मर्क्यूरी का ऑक्साइड 500 डिग्री सेंटीग्रेड पर है। कुल मिला के टेम्परेचर आपको याद हो या ना हो कोई यार फ़र्क नहीं पड़ता, आपको समझ में आ गया कि इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के हिसाब से आप इनको अरेंज कर लो और आपको समझ में आता है कि मेटल के कंपाउंड्स की स्टेबिलिटी जो होती है वो टॉप टू बॉटम जाने पर घटती है, क्योंकि मेटल की रिएक्टिविटी जो होती है वो घटती जाती है। कब? जब मेटल को हम एस आर पी के इंक्रीजिंग ऑर्डर में रखते हैं, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल के इंक्रीजिंग ऑर्डर में जब हम रखते हैं तो जो नीचे मेटल है वो सबसे कम रिएक्टिव होता है और उसका कंपाउंड बना दोगे तो तुरंत टूट जाएगा, ठीक है। तो वही लीस्ट स्टेबल होगा। तो आपको समझ में आ रहा है यहाँ आंसर बी जो होगा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कह रहा है in F E C O whole five the F E C यानी कि iron carbon bond possess, A दिया हुआ सिग्मा करेक्टर ओनली, बी दिया है पाई करेक्टर ओनली, सी दिया है both sigma and pi characters और डी दिया है आयनिक करेक्टर। तो चलिए एक बार देखिए जरा कि अगर मैं इसकी बात करूं F E C O whole five की, तो पहले तो आप इसका नाम बताइए, तो नाम से ही आपको समझ में आ जाएगा कि एक्चुअल में ये आयरन पेंटा कार्बोनाइल है, ठीक है ना। ये क्या है, आयरन पेंटा कार्बोनाइल है। और आयरन पेंटा कार्बोनाइल का मतलब क्या है कि ये जो है वो मेटल कार्बोनाइल है। तो भैया जब मेटल कार्बोनाइल है तो क्या इसमें सिनर्जिक बॉन्डिंग होती है? क्या मेटल कार्बोनिल में एक स्पेशल टाइप की बॉन्डिंग होती है जिसको हम नाम देते हैं सिनर्जिक बॉन्डिंग, ठीक है। आपको याद आ रहा है कि हाँ इनमें क्या होता है, सिनर्जिक बॉन्डिंग होती है। अब सिनर्जिक बॉन्डिंग में होता क्या है कि मेटल जो है वो क्या करता है, वो सिग्मा वे से, मेटल क्या करता है, सिग्मा वे से इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है किसको, कार्बन को। मेटल सिग्मा वे से इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है किसको, कार्बन को, यानी कि ये सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है। और कार्बन क्या करता है, कार्बन इसको पाई वे से बैक डोनेट करता है।
पाई वे का मतलब ये होता है कि ये, अ, साइड वाइज ओवरलैपिंग करता है और इसी को ही हम बैक डोनेशन को नाम देते हैं, क्या है, सिनर्जिक बॉन्डिंग नाम देते हैं। तो बात आपको समझ में आ गई कि यहाँ पर क्या है कि सिग्मा और पाई दोनों कैरेक्टर जो हैं वो मिल जाते हैं। तो इस तरह से आपको समझ में आ रहा है कि सी आंसर जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। मेटल कार्बोनिल में सिनर्जिक बॉन्डिंग की वजह से कोवेलेंट कैरेक्टर जो होता है वो जनरेट होता है और वो सिग्मा और पाई दोनों कैरेक्टर्स को रखते हैं, ठीक है ना। तो आंसर सी जो होगा वो करेक्ट है। कह रहा which of the following halogen does not form oxo acid. A दिया आयोडीन, बी दिया फ्लोरीन, सी दिया क्लोरीन और डी दिया ब्रोमीन। देखिए अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूं तो एक्चुअल में ये कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पे लैंग्वेज का थोड़ा सा पंगा है। आपसे कह रहा है कि डज not form मतलब कि कौन सा हेलोजन जो है ऑक्सो एसिड नहीं बनाता है। तो देखिए मैं आपको एक बात बताऊं कि फ्लोरीन जो है उसका अगर आप ऑक्सो एसिड देखेंगे तो ये एच ओ एफ बनता है, इसको कहते हैं हाइपोफ्लोरस एसिड। तो ये हाइपोफ्लोरस एसिड बनाता है। बाकी सारे के जो है वो क्या करते हैं, वो जो है वो ज़्यादा ज़्यादा जो है वो, अ, ऑक्सो एसिड बनाते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा है कि यहाँ पे मिनिमम ऑक्सो एसिड होना चाहिए था, तो आंसर थोड़ा सा ज़्यादा सही रहता, ठीक है। डज not form का मतलब ही नहीं है क्योंकि भाई फ्लोरीन जो है वो ऑक्सो एसिड बना तो रहा ही है, एच ओ एफ तो बना ही रहा है, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन तो सॉल्व करना ही करना है, तो अब हमको यहाँ पे मिनिमम वाला लेके चलना पड़ेगा कि कौन जो है वो मिनिमम ऑक्सो एसिड बनाता है और उस हिसाब से हमारा फ्लोरीन आंसर जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। बाकी आप सब में देखो तो ये सब क्या करते हैं, ये ज़्यादा जो है वो, अ, एसिड बनाते हैं, ऑक्सो एसिड। जैसे अगर आप क्लोरीन की बात करो तो ये एस सी एल ओ बनाता है, S C L O two बनाता है, S C L O three बनाता है, S C L O four बनाता है। तो इस तरह से आप देखेंगे तो ये बहुत सारे ऑक्सो एसिड का फॉर्मेशन करते हैं, बट फ्लोरीन सिर्फ एक ऑक्सो एसिड बनाता है, इसलिए मिनिमम में ऑक्सो एसिड वाले में आंसर आपका बी जो होगा वो करेक्ट है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन कर रहा था strongest base in liquid ammonia is N two H four hydrazine, B दिया हुआ है एन एच थ्री अमोनिया, सी दिया हुआ है N H two minus amide और डी दिया हुआ है N H four plus ammonium. अब देखिए यहाँ पे स्ट्रॉन्गेस्ट बेस की बात कर रहा है तो बेस से आपको समझ में आ रहा है कि भाई डी आंसर तो नहीं होगा क्योंकि इसमें तो H plus ion donation power ज़्यादा होगी, यानी कि ये एसिडिक मीडियम को शो करेगा। अब मेरे पास ऑप्शन ए, बी और सी है तो इनमें से कुछ हो सकता है और माइंड में हमारे बार बार आ रहा है कि भाई माइनस वाला जो होगा वो जल्दी इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा और माइनस वाला जल्दी इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो इसका मतलब कि ये स्ट्रॉन्गेस्ट बेस होगा। बट क्या ये लिक्विड अमोनिया में बनता है, इसको ज़रा हम देख लें। तो देखिए मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आप वाटर की बात करो तो वाटर के मॉलिक्यूल की अगर आप बात करते हो तो ये ब्रेक होके बनाता है एच थ्री ओ प्लस और प्लस ओ एच माइनस, जिसमें कि ये जो है वो किसकी तरह एक्ट करता है, बेस की तरह, और ये जो है वो एसिड की तरह एक्ट करता है।
ठीक है ना। इसी तरह से सेम कंडीशन अमोनिया में भी होती है, क्योंकि ये भी कैसा है, एक पोलर सॉल्वेंट है। अमोनिया जो है वो कैसा है, एक पोलर सॉल्वेंट है, और जब पोलर सॉल्वेंट है वाटर की तरह तो ये इसी तरह का केस करता है। तो अब ये बनाता क्या है, ये बनाता है आपके पास में अमोनियम आयन बनाएगा और प्लस क्या बनाएगा, अमाइड बनाएगा। तो ये क्या करता है, अमाइड बनाता है और क्या साथ में क्या बनाता है, अमोनियम बनाता है। यहाँ पर अमाइड जो होगा ये क्या करता है, बेस की तरह काम करता है और स्ट्रॉन्गेस्ट बेस होता है, और ये जो है वो एसिड की तरह काम करता है, स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड होता है किस मीडियम में, कि लिक्विड अमोनिया में, ठीक है ना। तो इसलिए यहाँ पर आंसर सी जो होगा वो क्या है, करेक्ट हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है molecular weight of oxalic acid is 126, the weight of oxalic acid required to neutralize 100 ml of a normal solution of NaOH is, और आपको आंसर दिया है, ऑप्शन दिया है, ए दिया है 63 ग्राम, बी 6.3 ग्राम, सी 126 ग्राम और डी 530 ग्राम। तो चलिए हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब देखिए आप कर क्या रहे हो, आप एक काम ये कर रहे हो कि ऑक्सैलिक एसिड आप ले रहे हो। ऑक्सैलिक एसिड, ऑक्सैलिक एसिड का मतलब है कि C double O H, single bond C double O H आप ले रहे हो, यानी कि इसमें रिमूवेबल हाइड्रोजन कितने हैं, दो, दो एच प्लस ये रिलीज करेगा। इसका मतलब ये हो जाएगा कि इसका एन फैक्टर जो होगा वो कितना हो जाएगा, 2। ये तो हमने यहाँ ले लिया। उसको न्यूट्रलाइज आप किससे कर रहे हो, आप न्यूट्रलाइज कर रहे हो एन ए ओ एच से, और ये एन ए ओ एच जो है वो कितना है, वो आप ले रहे हो 100 M L. N A O H कितना ले रहे हो, 100 एम एल, और 1 नॉर्मल ले रहे हो, ठीक है ना। साथ ही साथ आपको इसका डेटा दिया ऑक्सैलिक एसिड का कि इसका मॉलिकुलर वेट जो है वो कितना है, 126 है, क्योंकि इसमें वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन भी साथ में होता है, ठीक है ना। तो चलो कोई दिक्कत नहीं। अब एक बात समझो, अगर आप कंप्लीट न्यूट्रलाइज कर रहे हो तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि इक्विवेलेंट से ये क्वेश्चन लगेगा। तो ये हो जाएगा क्या, equivalent of N A O H equal to equivalents of oxalic acid. अब एन ए ओ एच के डेटा क्या है मेरे पास, नॉर्मेलिटी और वॉल्यूम है, तो नॉर्मेलिटी इंटू वॉल्यूम ले लिया, वॉल्यूम में किसमें लिया, लीटर में, चलिए ठीक है, equal to oxalic acid. Oxalic acid का मॉलिकुलर वेट दिया है और पूछा क्या है, पूछा है इसका वेट, पूछा क्या है, वेट पूछा हुआ है, ठीक है ना, the weight of oxalic acid. तो वेट पूछा तो वेट और मॉलिकुलर वेट में कोई रिलेशन जिससे कि इक्विवेलेंट आ जाता हो, तो याद आता है कि वेट बाई इक्विवेलेंट वेट होता है। तो वेट बाई इक्विवेलेंट वेट जो होता है ये इक्विवेलेंट, अ, होता है, ठीक है। अब इक्विवेलेंट वेट को आप चेंज कर सकते हो कि इक्विवेलेंट वेट इक्वल टू क्या होता है, molecular weight by N factor, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि ये हो जाएगा वेट इनटू एन फैक्टर और बाई हो जाएगा क्या, मॉलिकुलर वेट, और यहाँ पर normality into volume in litre हो जाएगा, ठीक है ना।
अब देखो नॉर्मेलिटी कितनी दी गई, वन दिया है, वॉल्यूम इन लीटर देखो तो पॉइंट वन दिया है, भाई हंड्रेड एम एल दिया है और हंड्रेड एम एल को लीटर में बदल देंगे, हंड्रेड एम एल को लीटर में बदल देंगे तो ये आ जाएगा कितना, पॉइंट वन आ जाएगा, पॉइंट वन लीटर आ जाएगा। इक्वल टू वेट आपसे पूछा है तो वेट आपको कैलकुलेट करना है। एन फैक्टर कितना है इसका, दो एच प्लस को रिलीज करता है तो दो एच प्लस को रिलीज करता है तो एन फैक्टर टू है। मॉलिकुलर वेट आपको दिया कितना, वन ट्वेंटी सिक्स, ठीक है ना। तो आपको ये समझ में आ रहा है कि ये जाएगा क्या सिक्सटी थ्री और सिक्सटी थ्री इधर साइड आएगा, इधर साइड आएगा तो सिक्स पॉइंट थ्री ग्राम हो जाएगा, ठीक है ना। पॉइंट वन से मल्टीप्लाई हुआ तो सिक्स पॉइंट थ्री ग्राम, इसका मतलब आंसर बी जो होगा वो करेक्ट आंसर। आइए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है in the reaction with aqueous N A O H which of the following compound will undergo inversion and S N two mechanism. आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा कंपाउंड जो है वो इन्वर्जन भी दे रहा है और साथ में एस एन टू मैकेनिज्म भी दे रहा है, ठीक है ना। तो आप ये देख रहे हो कि चार कंपाउंड आपको दिए गए हैं, अब इनमें से कौन सा आंसर होगा। तो पहले हम एक काम करते हैं, एस एन टू और इन्वर्जन को समझ लेते हैं जल्दी से और फिर हम यहाँ पे आंसर को हिट मार्क कर देंगे। तो अब ज़रा देखिए एक मिनट के लिए मैंने क्या किया, एक कंपाउंड लिया कार्बन, इस पे लिया मैंने, अ, ये ट्राइटियम, फिर मैंने ड्यूटेरियम लिया, फिर मैंने प्रोटियम लिया और यहाँ पर मैंने क्या किया, सी एल ले लिया, ठीक है ना। तो आपको ये समझ में आ रहा है कि ये कैसा है, ये आइसोटोपिक जो है मिथाइल क्लोराइड है। मेरे पास मिथाइल क्लोराइड जो था वो कौन सा था, C H S three C L, और C H three C L में मैंने दो हाइड्रोजन हटा दिए और एक जगह ड्यूटेरियम लगा दिया, एक जगह ट्राइटियम लगा दिया, आइसोटोपिक लगा दिया। क्यों लगा दिया कि भैया मैंने इसको बना दिया क्या, कायरल बना दिया, ठीक है ना। इस कार्बन को मैंने क्या बना दिया, कायरल कार्बन बना दिया। अब ये कैसा हो गया, कायरल कार्बन हो गया, कायरल कार्बन हो गया। अब मैंने इसकी रिएक्शन कराई एक्वस एन ए ओ एच के साथ, तो अब मैंने एक्वस एन ए ओ एच के साथ कराई तो यहाँ पर क्या हुआ कि ओ एच माइनस जो होगा वो क्या करेगा कि इसके S P three hybridised orbital की स्मॉल लोब को इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करता है, और डोनेशन से ये कहाँ पर कैसे अटैक करता है, बैक साइड अटैक करता है। ये कैसा करता है, बैक साइड अटैक करता है, और बैक साइड अटैक करने के बाद में ये ट्रांजिशन स्टेट बनाता है, और ट्रांजिशन स्टेट बनाने के बाद फिर ये मॉलिक्यूल जो होगा वो कैसा हो जाएगा, इन्वर्टेड हो जाएगा। ये मॉलिक्यूल जो होगा वो कैसा हो जाएगा, इन्वर्टेड हो जाएगा, यानी कि ये मॉलिक्यूल पलट जाएगा। और उसको एक्सप्लेन किया था वाल्डेन ने, तो इसलिए हम इसको नाम देते हैं वाल्डेन इन्वर्जन, ठीक है ना। ये मॉलिक्यूल आप देख रहे हो कि बिल्कुल इस तरह से पलट गया, इस तरह से हो गया, ये वाले बॉन्ड सीधे उधर साइड चले जाएंगे और ये वाल्डेन इन्वर्जन हो गया, ठीक है ना। तो अब हमको एक बात ये समझ में आती है कि पहली बात तो वाल्डेन इन्वर्जन अगर हमको देखना है तो मॉलिक्यूल कैसा होना चाहिए, कायरल का होना चाहिए। और दूसरी कंडीशन हमको ये समझ में आती है कि ये वाला कार्बन जिस पे ओ एच माइनस अटैक करने जा रहा है ये जो है वो कैसा है, लेस स्टेरिकली हिंडर्ड होना चाहिए।
लेस स्टेरिकली हिंडर्ड होना चाहिए, ठीक है ना। तो हमको समझ में आता है कि रिएक्शन एस एन टू को फॉलो करेगी, यानी कि रेट जो होगा वो जो है वो सबस्ट्रेट पर भी डिपेंड करेगा और साथ ही साथ जो होगा ओ एच माइनस पर भी, न्यूक्लियोफाइल पर भी जो है वो डिपेंड करेगा, ठीक है ना। तो ये जो होगा वो सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स को फॉलो करेगी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। अब आप जरा सोचो, तो चलो एक काम करते हैं कि सबसे पहले कायरल कंपाउंड देख लेते हैं। तो यहाँ पर ये मिथाइल लगा है, ये कार्बन लगा है, इसके ऊपर ये हाइड्रोजन लगा है, यहाँ ये C H two C H three है, तो ये कायरल कार्बन है। इस वाले को अगर आप देखोगे तो इस कार्बन से दो मिथाइल लगे हुए हैं, इसलिए कायरल नहीं है। इस वाले कार्बन पे देखो तो तीन मिथाइल लगे, सेम ग्रुप लगे हुए हैं, भाई तीनों अगर सेम ग्रुप लगे होंगे, दो भी सेम लग जाएंगे तब भी कायरल नहीं होगा, तो ये भी कायरल नहीं है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इससे दो हाइड्रोजन लगे हुए हैं, इससे लगे हुए कितने, दो हाइड्रोजन हैं, तो ये भी कैसा कायरल नहीं है, ठीक है ना। तो अगर आप कायरलिटी के बेस पे देखोगे तब भी आप आंसर ए टिक कर दोगे। दूसरा कॉन्सेप्ट ये कि जिस पे आप अटैक करा रहे हो उस वो लेस स्टेरिकली हिंडर्ड है कि नहीं है। तो देखिए आप इस पे अटैक कराओगे तो बैक साइड अटैक करेगा, इधर पे मिथाइल ग्रुप है, इसके इधर साइड हाइड्रोजन है। यहाँ पर अगर आप देखो तो इधर दो इथाइल ग्रुप जो है वो बल्कि हैं, यहाँ पर अगर आप देखो तो तीन मिथाइल ग्रुप है यहाँ पर, ठीक है। ये एस एन वन को फॉलो करेगा, ठीक है ना। और यहाँ पर अगर आप देखो तो यहाँ पर भी जो है वो थोड़ा सा स्टेरिक रिपल्शन मिलेगा, बट इन्वर्जन आप पता नहीं कर पाओगे क्योंकि कायरलिटी नहीं है। कायरलिटी की वजह से ही हमको इन्वर्जन पता चलता है कि ये आर कन्फिग्रेशन एस में चेंज हो गया। बात समझ में आई कि नहीं आई? तो उसकी वजह से आपको ये तभी यहाँ पर बोल रहा है कि इन्वर्जन भी दे रहा है और एस एन टू मैकेनिज्म भी दे रहा है। तो इन्वर्जन और एस एन टू आपको ए ऑप्शन में ही दिखाई देगा। आंसर ए जो है वो करेक्ट हो। आइए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि of the following species T I three plus, V three plus, scandium three plus, iron three plus, C O three plus, C U three plus and, uh, sorry, C U plus and M N three plus, which two will not be coloured in aqueous solution. अब आप सोचो कि भाई कौन सा कंपाउंड जो होता है वो कलर होता है एक्वस solution में। तो आपको समझ में आता है कि भाई जिस कंपाउंड के पास में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं वो कंपाउंड जो होता है वो कैसा होता है, कलर्ड होता है, या वो आयन जो होता है वो कलर्ड होता है। तो भाई अब एक बात जरा समझ लो कि हम एक काम करते हैं, इनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लेते हैं और कॉन्फ़िगरेशन से चेक कर लेते हैं कि कौन सा नहीं होगा। अगर किसी में पेयर्ड इलेक्ट्रॉन हुए सारे तो उसका मतलब ये हो जाएगा कि वो डायमैग्नेटिक नेचर का है और उसकी कलर होने की पॉसिबिलिटी कम होगी एक्वस solution में। तो चलिए चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो हमारे पास में क्या है, टाइटेनियम है, ठीक है ना। तो टाइटेनियम को हम देख लेते हैं, फिर वैनेडियम देखेंगे, <clears throat> उसके बाद स्कैंडियम भी है। तो चलिए <clears throat> यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करते हैं, टाइटेनियम देखते हैं। टाइटेनियम हमारा दिया हुआ है, तो टाइटेनियम का 22 होता है, तो 22 तो ये आर्गन हो जाएगा और उसके बाद में ये हो जाएगा क्या, थ्री डी टू हो जाएगा, फोर एस टू हो जाएगा।
अब टाइटेनियम पे थ्री प्लस है, टाइटेनियम पे थ्री प्लस है, इसका मतलब है आर्गन। अब दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकले, एक यहाँ से, तो थ्री डी वन, इसका मतलब ये हो जाएगा कि वन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, यानी कि ये कलर्ड होगा। बात समझ आई ना? तो टाइटेनियम थ्री प्लस जो होगा वो क्या होगा, कलर्ड होगा। और आपसे कह रहा है कि will not be coloured, तो इसका मतलब टाइटेनियम वाला ऑप्शन आप हटा दो, तो टाइटेनियम वाला ऑप्शन बी यानी कि इनकरेक्ट हो गया। अब इसके बाद आता है वैनेडियम। तो देखिए वैनेडियम जो है उसका होता है ट्वेंटी थ्री, तो ये आपका हो जाएगा आर्गन और हो जाएगा three D three four S two, ठीक है ना। अब आपको वैनेडियम प्लस थ्री में चाहिए, तो वैनेडियम प्लस थ्री में चाहिए का मतलब क्या हुआ, आर्गन, अब दो इलेक्ट्रॉन इधर से एक इधर से, तो ये हो जाएगा क्या थ्री डी टू और ये हो जाएगा फोर एस जीरो। यहाँ पर भी दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं, इसका मतलब ये भी कलर्ड होगा, ये कलर्ड होगा तो इसका मतलब ये ऑप्शन भी, ये वाला भी आप हटा दिए कि ये भी कलर्ड होगा, ठीक है ना। उसके बाद आ जाओ स्कैंडियम, स्कैंडियम थ्री प्लस, स्कैंडियम का ट्वेंटी वन होता है, तो ये हो जाएगा आर्गन और ये हो जाएगा three D one four S two. अब आपको प्लस थ्री में चाहिए, तो प्लस थ्री का मतलब सारे के सारे इलेक्ट्रॉन आपने रिलीज कर दिए, तो आर्गन हो जाएगा three D zero four S zero, तो यहाँ पर नो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, यानी कि ये कलर को शो नहीं करेगा, यानी स्कैंडियम वाले ऑप्शन होंगे और स्कैंडियम वाला ऑप्शन आपका पास सी बचा हुआ है, यानी कि सी जो होगा वो आप समझ गए कि सी जो होगा वो करेक्ट होगा। तो चलिए सी को ही पहले चेक कर लेते हो, बाद में फिर डी को भी चेक कर लेंगे। अब सी में अगला जो है कॉपर दिया हुआ है, तो कॉपर को आप देख लो, तो कॉपर का कितना होता है ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन तो ये आर्गन हो जाएगा और ये हो जाएगा थ्री डी टेन और फोर एस वन। याद आ रहा है कि ये अबाउ रूल का क्या है, एक्सेप्शन भी है, ठीक है ना। तो three D ten four S one हो जाएगा। अब आपको सी you plus चाहिए, तो प्लस चाहिए तो ये हो जाएगा आर्गन और ये हो जाएगा three D ten four S zero, यानी कि यहाँ पर भी नो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, मतलब कि ये जो होगा वो क्या है, कलरलेस होगा, ठीक है ना। अब जरा इसको भी चेक कर लेते हैं, लगे हाथ इसको भी देख लेते हैं। एम एन प्लस थ्री की आप बात करते हो तो एम एन जो है उसका कितना है ट्वेंटी फाइव है, तो ये हो जाएगा आर्गन और ये हो जाएगा three D five four S two. अब आप प्लस थ्री की बात कर रहे हो, एम एन थ्री प्लस की बात कर रहे हो, तो ये हो जाएगा आर्गन और ये हो जाएगा three D four four S zero, ठीक है। तो यहाँ पे फोर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये कैसा होगा, कलर्ड होगा। अब आ जाओ एफ ई प्लस थ्री में, तो एफ ई आयरन का कितना होता है ट्वेंटी सिक्स, तो ये हो जाएगा आर्गन और three D six four S two. अब आपको I F E plus three चाहिए, तो प्लस थ्री चाहिए तो ये हो जाएगा आर्गन, दो इलेक्ट्रॉन एस से एक इससे, तो थ्री डी फाइव, यानी कि यहाँ पर फाइव अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं, तो ये भी कैसा होगा, कलर्ड हो जाएगा। मतलब आपको समझ में आ रहा है कि आंसर सी आपका जो होगा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कह रहा है atomic number of chromium and iron are twenty four and twenty six respectively.
Which of the following is paramagnetic with the spin of electrons. आपको ये बताना है कि कौन सा पैरामैग्नेटिक है, और अगर पैरामैग्नेटिक है तो जरूर, तो ज़रूर ही उसमें क्या होगा, स्पिन होगी, हाई स्पिन होगी, तो स्पिन ऑफ इलेक्ट्रॉन के साथ वो बता रहा है। तो चलिए ठीक है भाई, पैरामैग्नेटिक का मतलब ये हो गया कि उसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। चलिए ठीक है, तो अब एक बात मैं आपको बता दूं कि शुरुआत में आप देख रहे हो कि C R C O whole six है, मेटल कार्बोनिल है, और सी में आप देखो कि F E C O whole five है, ये भी कैसा है, मेटल कार्बोनिल है। ऊपर क्रोमियम का कार्बोनिल है और नीचे आयरन का कार्बोनिल है, और मेटल कार्बोनिल में सारे के सारे इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो कैसे होते हैं, पेयर्ड होते हैं। इस वजह से यहाँ पर आपको पैरामैग्नेटिक नहीं मिलेगा, यानी कि ये दो आंसर जो होंगे वो इनकरेक्ट हो गए। अब मतलब कि मेरे पास आंसर बी या डी में से कोई एक होगा। तो चलिए बी और डी में से हम आंसर को चेक करते हैं कि कौन सा आंसर हमारे पास होगा। तो अब देखिए जरा कि यहाँ पर हमको बी ऑप्शन को हम देखें पहले, तो बी में अगर हमको क्या दिया हुआ है, C R N H three whole six और ये प्लस थ्री दिया हुआ है, ठीक है ना। इसका मतलब कि क्रोमियम पे ऑक्सीडेशन स्टेट अगर हम देखें तो ये हमें मिलेगी कितनी, थ्री प्लस मिलेगी, यानी कि क्रोमियम जो होगा वो थ्री प्लस ऑक्सीडेशन स्टेट में यहाँ पर होगा। अब chromium three plus oxidation state में तो क्रोमियम का कितना एटॉमिक नंबर है, 24, और आपको याद आ रहा है कि ये आबो रूल का क्या है, एक्सेप्शन भी है, और एक्सेप्शन होने की वजह से आर्गन हो जाएगा और ये थ्री डी फाइव और ये फोर एस वन हो जाएगा। अब आप सोचो जरा कि सी आर थ्री प्लस आपने किया तो थ्री प्लस किया तो ये हो जाएगा आर्गन और ये थ्री डी थ्री हो जाएगा और ये फोर एस क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। प्लस थ्री किया तो एक इलेक्ट्रॉन एस से जाएगा और बाकी के दो इलेक्ट्रॉन पी डी से गए तो ये थ्री डी थ्री हो गया। अब आप ज़रा सोचो कि ये वाला कॉम्प्लेक्स कैसा है, ऑक्टाहेड्रल है। ये वाला कॉम्प्लेक्स कैसा है, ऑक्टाहेड्रल है। तो ऑक्टाहेड्रल है तो दो यहाँ पर होंगे और तीन ऑर्बिटल कहाँ पर होंगे, यहाँ पर होंगे। ये टी टू जी होंगे और ये कैसे होंगे, ई जी होंगे। यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन। अब आपको समझ में आ रहा है कि हाइब्रिडाइजेशन कैसा हो जाएगा, D two S P three हो जाएगा। इसमें छः ऑर्बिटल पार्टिसिपेट करेंगे ऊपर के, और ये जो होगा वो D two S P three यानी कि इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स जो है ये बनाएगा। ये कैसा बनाएगा, इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बनाएगा। और आपको समझ में आ रहा है कि यहाँ पर तीन इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो कैसे होंगे, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, और ये तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने की वजह से इसका नेचर जो होगा पैरामैग्नेटिक आएगा और इसका मैग्नेटिक मोमेंट भी आएगा, ठीक है ना। तो आंसर बी जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। बट चलिए डी की भी बात हम कर लेते हैं। डी में आप देख रहे हो कि डी आयरन, आयरन है और आयरन जो है वो आपको दिया हुआ है F E C N whole six और ये फोर माइनस दिया है। तो ज़रा देख लें तो एक्स प्लस ये हो जाएगा six into minus one equal to minus four, यानी एक्स की वैल्यू प्लस टू आ गई। अब आयरन जो होगा प्लस टू है तो आयरन होता है ट्वेंटी सिक्स, और अगर आप प्लस टू की बात करोगे तो ये हो जाएगा डी सिक्स, ठीक है ना। तो ये three D six four S zero हो जाएगा। अब यहाँ पर भी आप देख रहे हो कि ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है यानी कि ई जी यहाँ पर होंगे और टी टू जी जो होंगे वो क्या होंगे, यहाँ पर होंगे। अब अगर इन सिक्स इलेक्ट्रॉन की बात करो तो आपको समझ में आ रहा है कि ये कैसा है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है। साइनाइड जो है वो कैसा है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है। और जब स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो छः के छः इलेक्ट्रॉन को ये क्या करेगा, पेयर अप कर देगा। इसका मतलब है कि वन के बाद टू के बाद थ्री और फिर इसकी पेयर अप पेयरिंग शुरू हो जाएगी और ये छः के छः इलेक्ट्रॉन क्या हो गए, पेयर अप हो गए। यहाँ पर भी हाइब्रिडाइजेशन अगर आप देखो तो D two S P three ही आएगा, बट यहाँ पे सारे के सारे इलेक्ट्रॉन जो हैं वो कैसे हैं, पेयर्ड हैं, और पेयर्ड होने की वजह से वो पैरामैग्नेटिक नेचर को शो नहीं करेंगे। तो आपको समझ में आ रहा है कि आंसर बी जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कह रहा है the solubility of aniline in water is increased by adding, मतलब कि वाटर में ऐसा क्या मिला दें कि एनिलीन की सॉल्युबिलिटी जो होगी वो बढ़ जाएगी। तो उसमें कह रहा है कि भाई ए दिया टॉलुइन दिया है, बी दिया one molar H C L, C दिया one molar N O H और डी दिया डाइथाइल ईथर। तो ऐसा क्या मिला दें कि एनिलीन की सॉल्युबिलिटी वाटर में बढ़ जाए। तो चलिए पहले हम ज़रा देख लेते हैं। तो देखो एनिलीन का मतलब क्या है, एनिलीन आपको समझ में आता है, चलो यहीं बता रहे हैं। एनिलीन की बात अगर हम मैं बात करूं तो एनिलीन आपको समझ में आता है कि बेंजीन रिंग पे अगर आप एन एच टू ग्रुप लगा दो, आप अगर बेंजीन रिंग पे एन एच टू ग्रुप लगा दो तो ये हो जाता है कि हाँ एनिलीन हो जाता है। अब एनिलीन के हाइड्रोजन में नाइट्रोजन से हाइड्रोजन लगे हुए हैं, इसका मतलब ये हाइड्रोजन भी कैसे है, पोलराइज्ड हैं, और साथ ही साथ नाइट्रोजन भी जो है वो कैसा है, पोलराइज्ड है। अब ये नाइट्रोजन जो है वो वाटर के हाइड्रोजन के साथ में बॉन्ड बना लेगा। क्यों? क्योंकि वाटर की जो है उसमें भी हाइड्रोजन कैसे हैं, पोलराइज्ड हैं ड्यू टू इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस। और यहाँ पर क्या हुआ कि इंट्रा इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो गई। यहाँ पर क्या हुआ कि इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो गई और आपको ये बात समझ में आ गई। अब हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने की वजह से इसकी सॉल्युबिलिटी बढ़ गई, इसकी सॉल्युबिलिटी जो है वो वाटर में बढ़ गई है। बट इसकी सॉल्युबिलिटी अगर हमको और बढ़ानी है तो अब क्या करा जाए, अब एक काम करा जाए कि इसको और ज़्यादा पोलराइज कर दिया जाए, क्योंकि जो पोलर मॉलिक्यूल होते हैं वो वाटर में ज़्यादा डिजॉल्व हो जाते हैं। अब जरा हम बात करें ऑप्शन पे, तो ऑप्शन ए जो हमको दिया हुआ है वो हमको दिया है टॉलुइन। तो टॉलुइन जो है वो कंपाउंड कुछ इस तरह का है जो खुद में कैसा है, नॉन पोलर है। ये मॉलिक्यूल जो है वो कैसा है, नॉन पोलर मॉलिक्यूल है, ठीक है ना। अब हमें बी ऑप्शन दिया हुआ है, क्या बी ऑप्शन हमको दिया हुआ है वन मोलर एच सी एल। तो वन मोलर एच सी एल की अगर हम बात करें तो ये हमको क्या करेगा, ये देगा एच प्लस आयन। अब जब इसने हमको एच प्लस आयन दिए तो हुआ ये कि जो नाइट्रोजन था इसका एन एच टू का नाइट्रोजन था, उसने अपने lone pair electron in H plus को डोनेट किए और डोनेट करने के बाद में इसने क्या किया कि एन एच थ्री प्लस बना दिया, यानी ये और ज़्यादा पोलराइज हो गया। अब जब ये पोलराइज हो गया तो ये डेफिनेटली क्या करेगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो होगा वो बढ़िया बना देगा और यहाँ पर ये सॉल्युबिलिटी जो होगी वो बढ़ जाएगी।
तो यहाँ पर सॉल्युबिलिटी बढ़ जाएगी। चलिए सी ऑप्शन को देख लें। सी ऑप्शन हमको दिया हुआ वन मोलर एन तो वन मोलर एन हमको दिया हुआ है, बेस दिया है। अब आप एक बात जरा समझो कि जो एन एच टू ग्रुप है इसका खुद का नेचर जो होता है वो कैसा होता है, बेसिक होता है। तो जब बेसिक में बेस आप मिला रहे हो तो उसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है पोलैरिटी पे, उसकी वजह से ये सॉल्युबिलिटी को उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगा, लेकिन टॉलुइन से तो ज़्यादा करेगा, एच सी एल से कम करेगा। अब आ जाओ डाईथाइल ईथर। तो डाईथाइल ईथर की अगर आप बात करते हो तो ये C two H five O C two H five होता है। इसकी अगर पोलैरिटी की आप बात करो तो इसमें पोलैरिटी होती है, बट ये पोलैरिटी उतनी ज़्यादा नहीं होती है कि जो इसकी सॉल्युबिलिटी को बढ़ा सके। तो कुल मिला के आपको एक बात समझ में आती है कि ये जो है केवल बी ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। वन मोलर एच सी एल जैसे आप मिलाओगे वैसे एसिड बेस रिएक्शन की वजह से एनिलीनियम आयन बन जाएगा, और ये एनिलीनियम आयन बनने की वजह से यहाँ पर सॉल्युबिलिटी जो होगी वो बढ़ जाएगी, ठीक है ना। तो आंसर बी जो होगा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि among the following which one is the most important ore of silver. आपको जो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए और आपसे कह रहा है कि भाई मोस्ट important ओर सिल्वर का कौन सा है। तो पहला जो दिया है वो हॉर्न सिल्वर दिया है, दूसरा दिया है प्रोस्टाइट दिया है, तीसरा जो है वो रूबी सिल्वर दिया है और चौथा अर्जेंटाइट दिया हुआ है। अब यहीं पे क्वेश्चन आता है, मैं आपसे कहूँ कि भाई यहाँ पर आपने कौन-कौन से ओर सिल्वर के दे पढ़े हुए हैं, तो आप कहेंगे सर हमको तो दो ही याद आ रहे हैं, एक तो हॉर्न सिल्वर याद आ रहा है और एक अर्जेंटाइट याद आ रहा है। फिर मैं कहूँगा कि सिल्वर की मेटलर्जी में आपने सिल्वर को किससे जो है वो निकाला है, किससे एक्सट्रैक्ट किया है, तो आप ये बोलोगे सर अर्जेंटाइट से किया हुआ है। तो भैया अगर आपने अर्जेंटाइट से किया है तो अर्जेंटाइट ही इसका मेन ओर है, क्योंकि आप मेन ओर से ही क्या करते हो, सिल्वर का एक्सट्रैक्शन या मेटल का एक्सट्रैक्शन करते हो, ठीक है ना। तो आपको कुछ याद आ रहा है कि अर्जेंटाइट जो है उसका फॉर्मूला क्या होता है, ए जी टू एस, और आप इसको क्या करते हो, साइनाइड मेथड से अलग करते हो, सिल्वर साइनाइड को, सिल्वर को आप अलग करते हो किससे, साइनाइड मेथड से, ठीक है ना। तो अर्जेंटाइट जो होगा इसका फॉर्मूला जो है वो क्या हो जाएगा, ए जी टू एस, ठीक है ना। इसके बाद में रूबी सिल्वर की बात अगर करेंगे तो रूबी सिल्वर की बात अगर करते हैं तो ये भी जो होता है वो ए जी टू एस होता है, बट इसमें साथ में S B two S three B होता है, ठीक है ना। ये ए जी टू एस होता है और इसके साथ में क्या होता है, S B two S three भी होता है। इसके बाद अगर हम बात करें प्रोस्टाइट की तो ये जो होता है वो A G three A S S three होता है, ठीक है ना। ये भी जो है वो A G three A S S three होता है। और अगर हम हॉर्न सिल्वर की बात करें तो ये ए जी सी एल होता है। तो इस तरह से अगर हम देखें तो इन चारों में ऑप्शन डी जो होगा वो करेक्ट होगा, ठीक है ना। आप अर्जेंटाइट से जो है वो सिल्वर को एक्सट्रैक्ट करते हैं, इसीलिए ये मेन ओर इसका होता है। मेन ओर से ही हम जो है वो, अ, मेटल को एक्सट्रैक्ट करते हैं, ठीक है ना। आंसर डी करेक्ट आंसर है।
क्वेश्चन कह रहा है कि for the reaction A plus B gives product, the rate law expression for the rate R equal to K active mass of A into active mass of B का स्क्वायर। अब आपसे कह रहा है कि, uh, if the volume of the container is reduced to half of its original volume then the rate of reaction will become. इस तरह का देखिए क्वेश्चन बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, बहुत जल्दी सॉल्व भी हो जाता है। आपने अभी तक आंसर निकाल भी लिया होगा मेरे हिसाब से। चलिए एक बार इसको देख लेते हैं। देखो यहाँ पर क्या किया गया, एक्टिव मास आपको दिया गया है, तो आपको एक बात समझ में आती है कि जो एक्टिव मास होता है ये एक्चुअल में क्या होता है कि कंसंट्रेशन होती है इन मोल पर लीटर। सही। अब कंसंट्रेशन मोल पर लीटर है और अब लीटर को आप क्या कर दे रहे हो, आधा कर दे रहे हो। इसका मतलब ये हो जाएगा कि वॉल्यूम, अगर आप वॉल्यूम जो है वो घटा दोगे तो कन-, जो, अ, कंसंट्रेशन होगी वो क्या होगी, बढ़ जाएगी। बात ये समझ में आ रही है ना। तो अब आपको एक बात समझ में आ गई कि अगर हम इसका लिखें तो के इक्वल टू हो जाएगा हमारे पास में, सॉरी हमारे पास आर इक्वल टू जो होगा ये हो जाएगा के और ये ए और इंटू बी स्क्वायर हो जाएगा। दूसरी कंडीशन अगर हम लगा दें तो आर वन इक्वल टू के है और ये क्या हो जाएगा, ए कैसा हो जाएगा, टू ए हो जाएगा। भाई कंसंट्रेशन आपने क्या करी, अ, जो वॉल्यूम है वो क्या किया आपने, हाफ किया। तो जब वॉल्यूम आपने हाफ किया तो ये हो जाएगा मोल पर लीटर, तो ये वन बाई टू हो जाएगा, ये टू चला गया ऊपर तो टू हो जाएगा ना कंसंट्रेशन, ठीक है ना। तो टू ए हो जाएगा और यहाँ पर क्या होगा, टू बी हो जाएगा, स्क्वायर हो गया। अब आपको समझ में आ रहा है कि ये हो जाएगा के और ये हो जाएगा टू इंटू फोर और ये concentration of A into B square हो जाएगा। इसका मतलब है कि आर वन इक्वल टू जो होगा वो एट आर हो जाएगा, इसका मतलब है कि एट टाइम्स हो जाएगा। तो अब आपको समझ में आ रहा है कि आंसर ए जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। करते हैं कह रहा which of the following halogen does not form oxo acid. A दिया आयोडीन, बी दिया फ्लोरीन, सी दिया क्लोरीन और डी दिया ब्रोमीन। देखिए अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूं तो एक्चुअल में ये कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पे लैंग्वेज का थोड़ा सा पंगा है। आपसे कह रहा है कि डज नॉट फॉर्म मतलब कि कौन सा हेलोजन जो है ऑक्सो एसिड नहीं बनाता है। तो देखिए मैं आपको एक बात बताऊं कि फ्लोरीन जो है उसका अगर आप ऑक्सो एसिड देखेंगे तो ये एच ओ एफ बनता है, इसको कहते हैं हाइपोफ्लोरस एसिड। तो ये हाइपोफ्लोरस एसिड बनाता है। बाकी सारे के जो है वो क्या करते हैं, वो जो है वो ज़्यादा ज़्यादा जो है वो, अ, ऑक्सो एसिड बनाते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा है कि यहाँ पे मिनिमम ऑक्सो एसिड होना चाहिए था, तो आंसर थोड़ा सा ज़्यादा सही रहता। ठीक है, डज नॉट फॉर्म का मतलब ही नहीं है क्योंकि भाई फ्लोरीन जो है वो ऑक्सो एसिड बना तो रहा ही है, एच ओ एफ तो बना ही रहा है, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन तो सॉल्व करना ही करना है, तो अब हमको यहाँ पे मिनिमम वाला लेके चलना पड़ेगा कि कौन जो है वो मिनिमम ऑक्सो एसिड बनाता है और उस हिसाब से हमारा फ्लोरीन आंसर जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। बाकी आप सब में देखो तो ये सब क्या करते हैं, ये ज़्यादा जो है वो, अ, एसिड बनाते हैं, ऑक्सो एसिड। जैसे अगर आप क्लोरीन की बात करो तो ये एस सी एल ओ बनाता है, S C L O टू बनाता है, S C L O three बनाता है, S C L O four बनाता है। तो इस तरह से आप देखेंगे तो ये बहुत सारे ऑक्सो एसिड का फॉर्मेशन करते हैं, बट फ्लोरीन सिर्फ एक ऑक्सो एसिड बनाता है, इसलिए मिनिमम में ऑक्सो एसिड वाले में आंसर आपका बी जो होगा वो करेक्ट आंसर हो जाए। आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं हम। कह रहा है ammonia is a Lewis base, it form a complex with cations. Ammonia एक लुइस बेस है और वो कैटायन के साथ क्या करता है, कॉम्प्लेक्स बनाता है। कह रहा है which one of the following cation does not form complex with ammonia. इनमें से कौन सा कैटायन ऐसा है जो कि अमोनिया के साथ, अ, कॉम्प्लेक्स नहीं बनाएगा। तो थोड़ा सा अगर आप देखोगे कोऑर्डिनेशन chemistry में माइंड थोड़ा सा अगर आप चलाओगे तो आपको समझ में आता होगा कि सिल्वर के साथ अमोनिया कॉम्प्लेक्स बनाता है, बहुत कॉमन है, और कॉपर का भी आपने कॉम्प्लेक्स जो है अमोनिया के साथ पढ़ा होगा। सिल्वर के साथ अगर आपको कुछ याद आ रहा है तो आपने पढ़ा था A G N S three whole twice C L, इस तरह का कुछ पढ़ा था, ठीक है ना। इसी तरह से कॉपर के साथ भी अगर आपको याद आ रहा है तो आपने पढ़ा था C U N S three whole four two plus, और इसका हाइब्रिडाइजेशन जो है वो कैलकुलेट कराया जाता है, इसका हाइब्रिडाइजेशन पूछा जाता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो सी डी कैडमियम के साथ भी जो है वो ये N S three whole four two plus बनाता है। तो फिर बचा क्या, लेड। लेड के साथ ही दिक्कत है। लेड के साथ में, लेड में अगर आप अमोनिया को डिज़ोल्व करते हो, अमोनिया में लेड को के साथ रिएक्शन कराते हो या डिज़ोल्व करते हो, तो होता क्या है कि ये कंपाउंड बना देता है जो कि प्रेसिपिटेट के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। ये कंपाउंड बना देता है इस तरह से, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर जाता है इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, और ये जो है वो एक वाइट प्रेसिपिटेट बना देता है। और ये जो इसका नेचर जो होता है वो कैसा होता है, बेसिक नेचर होता है। इसका नेचर जो है वो कैसा होता है, बेसिक नेचर होता है। और अमोनिया जो है ये खुद में क्या है, एक बेस है। अमोनिया की अगर आप बात कर रहे हो तो लिखा भी है कि वो क्या है, एक लुइस बेस है। ये भी बेसिक नेचर का और ये भी बेस है, तो ये दोनों फिर आपस में रिएक्शन नहीं करते हैं, और रिएक्शन न करने की वजह से क्या होता है कि ये कंपाउंड कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन नहीं होता है। तो होता क्या है कि जब आप क्या करते हो कि पी बी टू प्लस की रिएक्शन अमोनिया के साथ कराते हो तो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ये क्या करता है, P B two O N O three whole twice का वाइट प्रेसिपिटेट बनाता है जो कि बेसिक नेचर को शो करता है, और ये इसी वजह से बेसिक लिगेंड के साथ में रिएक्शन नहीं करता है। तो आंसर आपका ए करेक्ट हो जाएगा। आइए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन करा कि the rate constant for the first order reaction is sixty second inverse. आपको एक फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का रेट कांस्टेंट दिया है, उसकी वैल्यू 60 सेकेंड इनवर्स है। कह रहा how much time will it take to reduce the initial concentration of the reactant one by sixteenth value, मतलब कि वन बाई सिक्सटीन्थ वैल्यू तक आने में ये कितना टाइम ले लेगा। तो चलिए भाई देख लेते हैं।
तो देखिए आप फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स का फॉर्मूला लगाइए और आंसर पाइए। तो आप फॉर्मूला लगाएंगे T equal to two point three zero three by K log A upon A minus X. A जो है वो इनिशियल कंसंट्रेशन है और ए माइनस एक्स जो है वो टी टाइम पे कंसंट्रेशन हो जाएगी, जो कि आपको पता करनी है, टाइम पता करना है, ठीक है ना। तो देखिए टी इक्वल टू आपको two point three zero three by इसका के की वैल्यू सिक्सटी दी गई है और ये हो जाएगा लॉग ए की वैल्यू वन है तो ए माइनस एक्स कितना हो रहा है, वन बाई सिक्सटीन हो रहा है। तो ये इक्वल टू होगा two point three zero three by sixty और ये लॉग हो जाएगा सिक्सटीन। अब ये हो जाएगा two point three zero three by sixty और लॉग इसको लिख दिया टू की पावर फोर, ठीक है ना। तो ये वैल्यू ये हो जाएगा two point three zero three by sixty into four log two. अब ये हो जाएगा two point three zero three by sixty into four into point three zero one zero log two की वैल्यू को हमने यहाँ पे पुट कर दिया। ये वैल्यू अगर आप देखोगे तो ये वैल्यू आती है zero point zero four six two something कुछ आती है और इसको आप लिख सकते हो four point six into ten to power minus two second, यानी आंसर आपका जो करेक्ट हो जाएगा वो ए हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको समझ में आ रहा है कि आपका ए आंसर जो होगा वो करेक्ट आंसर। आइए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कह रहा है कि the reagent that brings about conversion of benzyl chloride to phenyl methanamine is. आपसे कह रहा है कि बेंजाइल क्लोराइड से फिनाइल एथेनामीन बनाना है तो इसमें कौन सा रिजेंट लगेगा। देखिए क्वेश्चन में अगर आपको फॉर्मूले, फार्मूला इन दोनों के आपने बना लिए तो आप तड़ से आंसर बता दोगे कि सर ये वाला होगा, वरना आप कंफ्यूजन में गलत आंसर क्लिक कर जाओगे। और मेरे हिसाब से आपके माइंड में अल्कोहलिक केसीएन आ रहा होना चाहिए, तो अगर अल्कोहलिक केसीएन आ रहा है तो ये आंसर गलत है, ठीक है ना। तो एक काम करते हैं कि हम बेंजाइल क्लोराइड और फिनाइल मेथेनामीन का पहले स्ट्रक्चर बना लेते हैं, फिर सोचते हैं कि क्या होगा, ठीक है ना। तो देखो बेंजाइल क्लोराइड का मतलब क्या होता है कि बेंजीन का, बेंजीन पे हमने सी एच टू लगा दिया तो बेंजाइल हो गया, और इस पे क्लोरीन लगा दी तो बेंजाइल क्लोराइड हो गया। तो बेंजीन पे सी एच टू लगा दिया तो बेंजाइल, और इस पे क्लोरीन लगा दी बेंजाइल क्लोराइड। अब हमने क्या किया, अब हमें बनाना है क्या, फिनाइल मेथेनामीन बनाना है। तो देखिए मेथेनामीन की अगर आप बात करो तो ये हो गया मेथेनामीन। अगर आप मेथेनामीन की बात करते हैं तो ये तो मेथेनामीन हो गया, और इस पर फिनाइल लगाना है, फिनाइल लगाना है तो मतलब ये हो गया क्या, फिनाइल मेथेनामीन हो गया। इसका मतलब ये हो जाएगा कि ये कंपाउंड जो है वो हो जाएगा क्या, फिनाइल और मेथेनामीन हो जाएगा, ठीक है ना। ये बात आपको समझ में आ गई। अब आप सोचो जरा कि यहाँ पे किया क्या, आपने सी एल हटाया और एन एच टू लगाया, और सी एल हटाया और एन एच टू लगाया, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो कि ये दे सकता है। समझ में आ रहा है कि पहले ही ऑप्शन जो होगा वो ये बना देगा। जब आप एक्सेस ऑफ अमोनिया के साथ रिएक्शन कराओगे तो यहाँ पर क्या होगा कि क्लोरीन जो होगा वो हटेगा, और हटने के साथ ही साथ बन जाए एन एच टू ग्रुप जो होगा वो क्या होगा, लग जाएगा, ठीक है ना।
तो ये आपको समझ में आ रहा है कि ये फिनाइल मेथेनामीन जो है, फिनाइल मेथेनामीन जो है वो आप इस तरह से बना सकते हैं और आपका फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा। आइए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कह रहा है in the free radical halogenation C H four plus X two H nu C H three X plus H X. आपको याद आ रहा है कि यहाँ पर मीथेन का फ्री रेडिकल हैलोजिनेशन हो रहा है। कह रहा है द प्रोपेगेशन स्टेप्स आर, और आपको चार जो है वो रिएक्शन दी गई हैं और चार नीचे ऑप्शन दिए हैं। पहला एक्स टू एच न्यू की प्रेजेंस में टू एक्स फ्री रेडिकल बना। बी में दे रहा है कि C H four plus X radical और मिथाइल रेडिकल बना रहा है, एच एक्स बना रहा है। सी में मिथाइल रेडिकल और एक्स रेडिकल मिलकर मिथाइल हैलाइड बना रहा है। डी में methyl radical plus X two है तो ये मिथाइल हैलाइड और प्लस एक्स रेडिकल बना रहा है। अब ए में कह रहा है सी एंड बी है, बी कह रहा है ए एंड बी है, सी कह रहा है बी एंड सी है और डी कह रहा है बी एंड डी है। आपको प्रोपेगेशन स्टेप देखनी है। तो देखिए आपको याद आ रहा है कि फ्री रेडिकल मैकेनिज्म में तीन स्टेप होती है। पहला होता है चेन इनिशिएशन। चेन इनिशिएशन में फ्री रेडिकल का फॉर्मेशन होता है, तो यहाँ पर फ्री रेडिकल का फॉर्मेशन हुआ तो इसका मतलब है कि चेन इनिशिएशन हो गया। उसके बाद जो होता है वो होता है यहाँ पर इसके अलावा कहीं फ्री रेडिकल का फॉर्मेशन हो रहा है तो यहाँ पर एच न्यू के प्रेजेंस में हेलोजन जो होता है वो क्या करता है, वो फ्री रेडिकल बनाता है, halide free halogen free radical बनाता है, तो ये चेन इनिशिएशन हो गया। उसके बाद चेन प्रोपेगेशन, चेन प्रोपेगेशन में ये जो हेलोजन फ्री रेडिकल है वो सबस्ट्रेट पे अटैक करता है। तो देखिए ये हेलोजन फ्री रेडिकल यहाँ पर अटैक कर रहा है तो इसका मतलब ये प्रोपेगेशन हो गया। अब जो यहाँ पर ये क्या करेगा, जो फ्री रेडिकल बनाएगा वो फिर हेलोजन पर अटैक करेगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि ये जो फ्री रेडिकल बना वो हेलोजन पे फिर से अटैक कर रहा है, यानी कि ये भी प्रोपेगेशन हो गया, ठीक है ना। इसके बाद फिर आप देख रहे हो कि ये फ्री रेडिकल बना तो फिर ये सबस्ट्रेट पर अटैक करेगा। इसी तरह से लगातार होता है ये चेन प्रोपेगेशन में, ठीक है। उसके बाद आता है चेन टर्मिनेशन। तो चेन टर्मिनेशन में दो फ्री रेडिकल आपस में मिल जाते हैं और मिलकर टर्मिनेट हो जाते हैं, यानी कंपाउंड बना लेते हैं। तो यहाँ पर दो फ्री रेडिकल आपस में मिल गए और मिलके क्या बना दिया, कंपाउंड बना दिया, तो ये चेन टर्मिनेशन हो जाएगा। अब आपसे पूछा क्या गया, प्रोपेगेशन, तो प्रोपेगेशन बी है और डी है, यानी इसका मतलब कि आंसर डी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि बी एंड डी ऑप्शन जो होगा वो चेन प्रोपेगेशन को। ये इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि with atomic number 25 a divalent ion of aqueous solution has magnetic moment is. A दिया है 7.18 बोर मैग्नेटॉन, बी दिया है 3.92 बोर मैग्नेटॉन, सी दिया है 5.92 बोर मैग्नेटॉन और डी दिया है 6.82 बोर मैग्नेटॉन। तो देखिए आपको एक बात ये समझ में आती है कि अगर एटम में जो है उसके आयन में या एटम में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो हम क्या करते हैं, उसका मैग्नेटिक मोमेंट कैलकुलेट करते हैं। और मैग्नेटिक मोमेंट जो होता है उसमें आप देखते हो कि अगर थ्री है उसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तो थ्री पॉइंट नाइन टू के आसपास आता है, सेवन है तो सेवन पॉइंट एट वन एट के आसपास, फाइव है तो फाइव पॉइंट नाइन टू के आसपास आता है और सिक्स है तो सिक्स पॉइंट एट टू के आसपास आता है। तो ये वैल्यू आती है। अब ये फार्मूला है और कौन सा फार्मूला है जिससे आप कैलकुलेशन करते हो, तो मैग्नेटिक मोमेंट इक्वल टू होता है root N N plus one Bohr magneton. N जो होता है वो क्या होता है, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एटॉमिक नंबर क्या है, इसका 25 है। मेटल का एटॉमिक नंबर कितना है, 25 है। इसका मतलब ये आर्गन हो गया और थ्री डी फाइव और फोर एस टू हो जाएगा, ठीक है ना। अब कह रहा है कि इसका डाइवैलेंट आयन जो है वो एक्वस मीडियम में क्या मैग्नेटिक मोमेंट को शो करेगा, तो आप इसका डाइवैलेंट आयन बना दो। तो डाइवैलेंट आयन आपने बनाया तो क्या हुआ कि यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन निकल गए, तो थ्री डी फाइव और फोर एस जीरो हो गया। अब यहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आप देखेंगे तो कितने आ रहे हैं, फाइव, और जब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन फाइव आ रहे हैं तो मतलब आपको समझ में आ गया कि फाइव पॉइंट नाइन टू जो होगा वो इसका आंसर होगा। आप वैल्यू को फॉर्मूले में भी पुट करके देख सकते हो, तो मैग्नेटिक मोमेंट जो होगा root N N plus one हो जाएगा, यानी फाइव फाइव प्लस वन हो जाएगा, यानी ये रूट थर्टी हो जाएगा। और रूट थर्टी की वैल्यू अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो ये अप्रॉक्सीमेट फाइव पॉइंट समथिंग आएगी, ठीक है ना। यहाँ पर थोड़ा सा वेरिएशन हो सकता है, बट फाइव पॉइंट आ रहा है तो इसलिए आपको करेक्ट आंसर जो यहाँ पर देना है वो कौन सा हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसलिए सॉरी सी हो जाएगा, तो आंसर यहाँ पर सी करेक्ट आंसर।